उज्जैन पूर्णिमा के अवसर पर शिप्रा नदी के रामघाट पर दूषित पानी में स्नान कराने और शिप्रा नदी के गंदे पानी को लेकर विधायक पारस जैन ने खान डायवर्शन का दौरा किया और कहा कि ये पहला मौका है जब रामघाट पर फव्वारों से स्नान कराया गया हो। खान नदी का गंदा पानी और काले पानी का शिप्रा नदी में मिलने का मुद्दा विधानसभा में उठाऊँगा।
उज्जैन में कल पूर्णिमा के अवसर पर रामघाट पर शिप्रा नदी किनारे पवित्र स्नान करने श्रद्धालु पहुँचे थे, लेकिन शिप्रा नदी का पानी दूषित देखकर कई श्रद्धालु नाराज दिखाई दिए। हालाँकि प्रशासन ने बोरिंग के पानी को फव्वारों तक रामघाट पर पहुंचाकर स्नान की सुविधा कराई थी। इससे पहले भी उज्जैन के त्रिवेणी घाट पर शनिश्चरी अमावस्या में कीचड़ से नहाने को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री की नाराजगी देखने को मिली थी, जिसमें दो अधिकारियों पर गाज भी गिरी थी। आज बीजेपी को शिप्रा नदी के दूषित जल को लेकर मुद्दा मिल गया और पूर्व मंत्री और मौजूदा विधायक पारस जैन ने राघव पिपलिया में सीवरेज प्लांट की कान्हा नदी पर पानी के डायवर्शन को देखने पहुँचे। पारस जैन ने मौके पर पहुंचकर व्यवस्थाओं की जानकारी ली और देखा कि इंदौर की कान्हा नदी से आने वाला दूषित पानी शिप्रा को किस तरह गंदा और मेला कर रहा है, जिसको लेकर विधायक पारस जैन मौजूदा सरकार से नाराज दिखाई दिए और उन्होंने विधानसभा में इसका मुद्दा उठाने की बात भी कही। वहीं पारस जैन ने कहा कि इतिहास में आज तक ऐसा नहीं हुआ कि रामघाट पर फव्वारों से श्रद्धालुओं को स्नान कराया गया हो।
अभी राघो पिपलिया से हमने चालू किया था, जीवन खेड़ी भी गए थे। जीवन खेड़ी इन्हें करीबन पचास फुट अंदर से पाइपलाइन वो लेके आके जोड़ी थी। उनका कहना था अधिकारी वो चौक हो गई। हमने वहाँ कुएँ भी देखे, आज कुएँ भी काम नहीं कर रहे। उनसे मैंने पूछा अधिकारियों से, तो उन्होंने कहा कि इसलिए बंद कर दिया कि वहाँ हमने लाइन खोल रखी। अभी यहाँ मैं रामघाट के यहाँ सिपरा पे खड़ा हूँ। यहाँ पे जो लोग बाहर के लोग आए उन्होंने भी अपना वर्षन दिया है और यहाँ के लोगों का कहना भी ये है कि सिपरा पावन सिपरा है, बाहर के लोग आस्था से यहाँ आते हैं और चाहे पूनम हो या कोई भी नहान हो, सिपरा में नहाकर वो अपना का पुण्य कमाते हैं। लेकिन आज सिपरा का पानी इतना ख़राब है कि शायद इसमें नहाया भी नहीं जा सकता, उसका आचरण भी नहीं कर सकते। लेकिन ये बात निश्चित है कि ये पानी साफ मिलना चाहिए। मैंने आज सब पूरा देखा है, अवलोकन किया है। इस मामले को विधानसभा में ध्यान आकर्षण के माध्यम से भी मैं जाके उठाऊंगा। कंवलनाथ जी को कहूँगा कि भाई सरकारें आती रहती, सरकारें जाती रहती है, लेकिन ये जो सिपरा का महत्व ये बरकरार रहना चाहिए। और धार्मिक प्रवृत्ति होने के कारण लोग यहाँ आते हैं, उनको शुद्ध पानी मिलना चाहिए। मेरी दफ़े पहली दफ़े मैंने इतिहास में देखा है कि फुहारे के माध्यम से रामघाट पे लोगों को नहलाया गया है। यही सबसे बड़ी गलती सरकार की है। यहाँ के जो अधिकारी, चाहे कलेक्टर हो, चाहे संभाग आयुक्त बोलो, चाहे सिंचाई विभाग के अधिकारी हो, उन लोगों को आकर दो महीने पहले देखना था। जब दो साल से जब से पाइपलाइन ड्रेनेज की सिस्टम की जो डली थी और जो कुएँ बने थे और जो जाम हो गए, इनको पहले देख के, क्योंकि बरसात के समय तो जाम हो जाते हैं, लेकिन बरसात के साथ सफाई करना और उसका बजट में प्रावधान रखना, ये अधिकारियों का काम। मैं समझता हूँ अधिकारियों की बहुत बड़ी लापरवाही है।
उज्जैन की शिप्रा नदी में खान नदी का गंदा पानी रोकने के लिए भाजपा सरकार ने 100 करोड़ रुपए का प्लान तैयार कर मूर्ति रूप दिया था। काम में लापरवाही अधिकारियों की वजह से आज खान नदी का गंदा पानी शिप्रा नदी में मिलने लगा है, जिसके कारण श्रद्धालुओं को नहाने में परेशानी हो रही है। मोक्षदायिनी शिप्रा में नहाने के दौरान हजारों की संख्या में श्रद्धालु आस्था की डुबकी लगाने पहुँचते हैं, लेकिन आज अधिकारियों की लापरवाही के कारण श्रद्धालुओं को रामघाट पर गंदे पानी में डुबकी लगाना पड़ी। नदी पर शिप्रा तैराक दल के लोगों को पानी में नहाने से खुजली होने लगी, वहीं कई लोगों को पानी में नहाने से चर्म रोग की समस्या हो रही है।
नहीं मतलब ओवर स्टॉप डैम के ऊपर से पानी बह रहा है और अपना इंटेक वेल में भी शट डाउन है क्योंकि जीवन घड़ी में मेंटेनेंस का कार्य चल रहा है। वो जैसे ही पूरा होता है तो इसको चालू कर दिया जाएगा गेट को।
कितने कितने दिन से प्रॉब्लम
जब से अपन ने मेंटेनेंस शुरू किया तब से इधर से बंद करा, नहीं तो काम कैसे कर पाएँगे? यदि ये पानी वहाँ पहुँचेगा तो पानी में संभव नहीं है।
ये कितने
सर वो वही हुआ है जीवन खेड़ी वाला और उसको करीब करीब एक महीना होने आया। हाँ इधर ये इधर लाइन चौक हो गई, इसलिए इधर अपन उसको डाइवर्ट नहीं कर पा रहे हैं पानी को। जो पानी की आवक ज़्यादा है इसलिए खान के ऊपर से ओवरटॉप हो रहा है। पॉइंट वही आर डी पाँच हज़ार पे है, मतलब यहाँ से पाँच किलोमीटर।
दिक्कत आ रही है क्या दिक्कत है?
वहाँ मतलब उसका जॉइंट खुल गया था हैवी रेंस की वजह से।
ये हम हम डेली बारह महीने यहाँ सालों से नहाते आ रहे हैं, स्नान करते आ रहे हैं। कभी ऐसा कुछ नहीं महसूस हुआ था कि यहाँ पर कभी पानी में शिप्रा मैया में मोक्षदायिनी में ऐसा इन्फेक्शन या ऐसा कुछ केमिकल या कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि हम जैसे रोज डेली नहाने वाले को इतनी तकलीफ हो रही है कि बाहर के श्रद्धालु वाले तो खाली सूंघना पसंद नहीं कर रहे हैं इस चीज़ को, या पानी को महत्व नहीं समझ रहे शिप्रा मोक्षदायिनी का क्या होता है। इतना बदबू मार रहा है, स्मेल मार रहा है कि आज हमारे खाली डेली जो तैराक हैं, हम प्रॉपर रोज डेली दो टाइम नहाने स्नान करते आते हैं, उन्हें भी हमें इन्फेक्शनों के खाली खाली हॉस्पिटल जाना पड़ रहा है खाली नहाने के बाद। ये पानी करीबन अभी पंद्रह दिन से तो इतना ब्लैक हो रहा है और इतना गंदा स्मेल मार रहा है कि यहाँ पर हम आम जनता तो दूर, बाहर का श्रद्धालु भी खाली इसे स्मेल लेने से पसंद।
ढाई बीघा ज़मीन है और इसमें प्याज लगाया था, कन फूका था और लहसुन लगाई है और ये अपने चने और गेहूँ और बटला।
और बटला।
तो ये तो क्या है इधर उधर का सब नष्ट कर दिया उन्होंने। नुकसान कम से मान के चलो एक लाख एक लाख रुपए का समथिंग हो गया।
सभी हो गया पूरा का हो गया।
ये खान डायवर्सन की।
हाँ।
तो इसमें क्या है कि हम जब से डली जब से दुखी है। हर साल तो इसमें भराव कर रहे हैं, पैसे जेब से लगा रहे कम से कम अस्सी हज़ार रुपये लगा चुके हैं। ट्रैक्टर से खिंचवा रहे डैम्पर में तालाब से जेब से पैसे दे के भी भराव भी करवाया और अब तो ऐसा हो गया कि कुछ इसमें समझ भी नहीं आ रहा, हाई फाई गड्ढा हो गया।
अधिकारी क्या बोलते हैं इसमें?
अधिकारी क्या है, सुनते नहीं, बस उनका काम करते हो तो बस उनके हिसाब से उनका बचाव करते हैं। और हमारा क्या, अभी कोई मुआवजा भी नहीं मिला इसमें। मुआवजा तो बोले आगे से सरकार जो देगा वो हो जाएगा, कोई डिसाइड नहीं करा अभी।
कितने साल हुए?
Bureau report, Dabang news.